पांच गरीब बहूं का तिरंगा घर इस घर से तो मैं परिशान हो चुकी हूँ, सच में श्रेया ऐसे दुखी मत हो, जब हमारे पती सरहच से वापस आ जाएंगे तो देखना हम लोग ये कच्छे से घर में रहेंगे नजानी वो लोग कब आएंगे और कब हमेज तोटे पूटे घर से चुटकारा मिलेगा श्रेया अपने तोटे पूटे घर को देखकर काफी दुखी हो रही थी कि तब भी प्रीती और लता हाथों में छोटी सी सिमेंट की पनी लिए घर आती है ये सिमेंट तुम लोगों को कहा से मिला पासवाली मंदिर में थोड़ा काम चल रहा था न तो वहीं से ले आई अब जहां से घर की दिवारों में दरार आ रही है वहाँ पर हम सिमेंट को लगा देंगे पांचो बहुएं सिमेंट का गोल बनाती है और चट और दिवारों की दरार पर अच्छे से सिमेंट को लगा देती है पांचो बहुएं की पती फौज में होते हैं जिसके चलते वो काफी लंबे लंबे समय तक घर नहीं आ पाते वहीं पांचो बहुएं बड़ी मुश्किल से अपने इस तूटे फूटे घर में गुजारा कर रही थी हेमा हर रोज की तरह आंगन की जाडू लगा रही थी कि तभी वो देखती है कि उसके घर के बाहर से दो बाइक सवार गुजरते हैं हेमा उन जण्डों को लेकर घर में जाने लगती है कि तभी श्रैया और लता भी हाथों में धेड़ सारे जण्डे लेकर आती है अरे श्रिया लटा तुम्हारे पास ये इतने सारे जंडी कहां से आए लोगों को तिरंगे खरीदने का तो शौक है लेकिन उसकी इज़त करना इन लोगों को जरा भी नहीं आती पंधरा अकस्ताने वाला है न तो मार्केट में हर कोई तिरंगे खरीद रहा है तिरंगे के साथ फोटो क्लिक कर उसे सोशल मीडिया पर पोस्ट कर देती हैं और उसके बाद तिरंगे को समीन पर फैक देते हैं इसलिया असबास जितने भी तिरंगे थे हमने उनको उठा लिया कम से कम ये किसी के पैरों में तो नहीं आएंगे तीनों बहुए तिरंगों को इकठा करके घर में संभाल के रख देती हैं और ऐसे कुछ वक्त गुजर जाता है हेमा मैंने सबसी में छोग लगा दिया है तुम जो तक आटा गूंत लो मैं आंगन में रखे हुए बर्तनों को धो देती हूँ प्रीती चूले पर सबसी रख आंगन में वर्तन धोने के लिए निकल जाती है वहीं हेमा चूले के पास बैठ कर आटा गूंत रही होती है कि तब यूंके टूटे फूटे कमजोर मकान के छट और कमजोर हो जाती है और अचानक छट का एक टुकड़ा आकर चूले पर रखी हाथ जल जाता है हमा की चलाने के आवास सुन बाकी बहुएं हमा के पास आती है हमा तुबारा हाथ कैसे चल गया हमा सारी बात उने बताती है जिसके बाद अब जल्दी से श्रिया हमा के जले हाथ पर दवाई लगा देती है आकिरकार कब तक हम इन परिशानियों का सामने कर लेकिन हम इस गहे में रहने के लावा और कर भी क्या सकते हैं यहां असपास तो हमारा कोई अपना भी नहीं है जिसके घर में हम लोग कुछ दिनों रह लें पांचों गरीब बहुएं आए दिन अपने घर में होने वाली परेशानियों से काफी ज़्यादा दुखी रहने लगी थी अब इस दर्वाजे को क्या हुआ? खुल क्यों नहीं रहा? श्रिया जैसे दर्वाजा खोलने की कोशिश करती है तो एकदम से दर्वाजा तूट कर श्रिया के हाथों में आ जाता है अरे श्रिया यह क्या हुआ? तूटे हुए दर्वाजे को देखकर पांचो बहुएं उदास होकर खड़ी होती है कि तब ही वहाँ उनकी अमीर घमंडी पड़ोसन अनू आती है अरे यह क्या? कल तक तो तुम्हारा गर ही तूटा फूटा था और आज यह दर्वाजा भी तूट गया बेचारी अब तुम लोग कैसे रहोगे? एक काम करो पड़ता लगा लो क्योंकि तुम लोगों की तो इतनी ही हैसियत है अनू पांचो बहु की गरीबी का मज़ाग उड़ा कर वहां से चली जाती है और बेचारी गरीब बहुए अपनी गरीब किसमत को देखते हुए अनू को जवाब नहीं दे पाती और ऐसे ही काफी समय गुजर जाता है प्रीती सब्जी मंडी से आलू ले रही होती है कि तब ही मंडी के पास में बने स्कूल की छुट्टी हो जाती है जिसमेंसे काफी सारे बच्चे हाथों में तिरंगा लिये निकलते हैं लेकिन उनमेंसे कई बच्चे तिरंगी को जमीन पर गिरा देते हैं और वहाँ से जाने लगते हैं जिसे देख प्रीती जल्दी से वहाँ जाती है और उन तिरंगों को उठा लेती है और उन्हें संभाल कर घर ले आती है अब जब भी पांचों बहुएं बाहर जाती तो सब गली महले के पास पड़े तिरंगे को उठा कर उसे घर पर ले आती जिससे कई 15 अगास और 26 जनवरी की वज़ा से 5 बहुएं देर सारे तिरंगों को इकठा कर लेती है लेकिन इस बीच उनके घर के हालत पहले से भी ज़ादा खराब होने लगी कभी दीवारों से मिट्टी जड़ती तो कभी छट जगा से तूट कर नीचे गिरने लगती मैं सूच रही थी क्यों ना हम किसी वैक्टरी या लोगों की घरों में काम ढूनना शिड़ू कर दी पांचों बहुएं कई फैक्टरी और घरों में काम की तलाश करती हैं लेकिन काफी ढूनने पर भी उन्हें कहीं पर भी काम नहीं मिलता ऐसे समय गुजरता है और अब 15 अगस्त एक बार फिर आने वाला होता है पांच बहुएं हर रोज की तरह काम न मिलने की वज़ा से निराश होकर घर लोट रही होती है कि तबी कुछ आदमी बाइक पर बैठे अनौनस्मेंट कर रहे होते है सुनिए सुनिए इस 15 अगस्त पर सरकार की तरफ से एक प्रतियोगिता योजित की जा रही है इस प्रतियोगिता में आप लोगों को हमारे भारत देश के जंडे यानि तिरंगे से कुछ अनोखी चीज बनानी है जिसकी भी बनाई हुई चीज हमारे जजिस को पसंद आएगी उसे सरकार की तरफ से 5 लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा उस अनाउंस्मेंट को सुन 5 लाख रुपए एक दोसे की शकल देखते हुए कहती है क्यों ना हम भी इस प्रतियोगिता में भाग लें हमारी पास तो धेर सारी तिरंगे भी है लेकिन हम तिरंगे से बनाएंगे क्या हमने इससे पहले तो ऐसा कुछ भी नहीं बनाया है श्रिया की बात सुन 5 लाख रुपए भी इसी सोच में पढ़ जाती है और काफी समय तक इसी चीज़ के बारे में सोचती है कितना समय हो गया है और हम अभी तक ये सोच ही नहीं पाए कि हम क्या बनाएं ऐसी तो हमारी प्रतियोगिता ही निकल जाएगी पाच अबों में काफी जादा परिशान होती है कि तभी प्रीती की नजर अपने तूटे हुए घर पर पढ़ती है जिसे देख प्रीती मैं सूश रही थी कि क्यों नहीं हम तिरंगे से घर बनाएं क्या घर मैं जानती हूँ ये सुनने में थोड़ा आजीब है लेकिन हम कोशिश तो करी सकते हैं जितना मैं जानती हूँ किसी ने भी ये नहीं सोचा होगा कि वो तिरंगे से घर बना सकते हैं और वैसे भी हमें त लात देती हैं जिसके बाद अब पांचों बहुएं मिलकर जंगल से धेर सारी लकणिया एकट्टा करती हैं और उनमें से एक घर का स्ट्रक्चर बना लेती हैं। प्रतियोगिता भी शुरू होती है जिसमें काफी सारे लोग तिरंगे से अलग अलग तरह की चीज बना कर जो जजजिस के सामने पेश करते हैं। पांचों बहुएं जजजिस के पास आती हैं। सर हमने जो चीज बनाई हैं हम उसे यहां नहीं ला सकते इसलिए आपको हमेरी साथ चलना होगा। श्रिया की कहने पर जजजिस पांचों बहु के साथ जाते हैं और उनका तिरंगे से बना हुआ घर देखकर काफी हैरान हो जाते हैं। तिरंगे से घर भी बन सकता है यह मुझे नहीं पता था। आप लोगों के पास तिरंगे से घर बनाने का आइडिया कहां से आया। पांचों बहु के इतने अच्छे आइडिया की वज़ा से जजजेज पांचों बहु को प्रतियोगिता का विजएता साबित कर देते हैं और उन्हें पांच लाग का इनाम देते हैं। तबी 15 अगस्त के इस शुम मौके पर उन पांचों के फौजी पती भी घर लोटाते है आप आ गई?